आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे assassination of John F Kennedy की। आपको पता ही है कि मैं जो Political Leaders के असैसिनेशन हुए उसको कवर कर रहा हूं और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है दोस्तों, thank you so very much. तो ये सीरीज जो है वो जारी रहेगी। सबसे पहले हमने इंदिरा गांधी, महात्मा गांधी का जो असैसिनेशन हुआ था, राजीव गांधी का जो असैसिनेशन हुआ था, उसके बाद इब्राहिम लिंकन का जो असैसिनेशन हुआ था, वो भी अमेरिकी प्रेसिडेंट थे लेकिन वो रिपब्लिकन थे। और आज हम बात करेंगे John F Kennedy. John F Kennedy America के इतिहास में सबसे कम समय तक राष्ट्रपति रहे John F Kennedy को असैसिनेट कर दिया गया था। ठीक है, सिर्फ 1036 दिन, 2 साल 10 महीने तक ये राष्ट्रपति रहे थे और ये बहुत अच्छा असैसिनेट किया गया था क्योंकि देखिए इनका जो कार्यकाल था वो ठीक भी था, अच्छा भी था, क्योंकि इनके कार्यकाल में इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा, जीडीपी बढ़ी, जीडीपी का एक्सपेंशन हुआ, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिला। ज्यादा बड़ा कार्यकाल था ही नहीं क्योंकि 3 साल पूरे भी नहीं हुए थे और उनको असैसिनेट कर दिया गया था। और ऑन the other hand इन्होंने बहुत सारी ऐसी भी चीजें की जो एक्सेप्टेबल नहीं थी। तो हम दोनों चीजों की बात करेंगे और इनके असैसिनेशन की बात करेंगे, लेकिन कुछ भी कहिए, assassination is not the way. और John F Kennedy ने एक बहुत ही गजब की बात कही थी दोस्तों, वो कोट जो है John F Kennedy ने जो वो चीज कही थी, आज भी पूरी दुनिया के लीडर्स उसको इस्तेमाल करते हैं। क्या बोला था? मत पूछो कि देश तुम्हारे लिए क्या कर सकता है, यह पूछो कि तुम देश के लिए क्या कर सकते हो। What can you do for your country, समझ रहे हैं? तो ये बहुत बड़ी कोट है, I hope आपने सुनी भी होगी। तो चलिए अब अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। सिर को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, इसको StudyIQ की वेबसाइट से आप प्री बुक करिए। StudyIQ का ऐप आ गया, मैंने बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज बनाए हैं दोस्तों। कश्मीर का इतिहास आप लोग पूछते रहते हैं, कश्मीर का इतिहास कवर करिए, इसमें पूरा कवर्ड है, ब्रिटिश सब्जुगेशन। साथ ही साथ यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज हमने बनाए हैं, तो आप इसको अवेल करिए, आपको फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, वहां पे मैं बहुत सारी अनाउंसमेंट करता रहता हूं, लेक्चर की अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। जो भी मेरे लेक्चर अपलोड होता है तुरंत मैं वहां पे डाल देता हूं ट्विटर पे, तो आप मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं John F Kennedy की। अभी हम ली हार्वी ऑस्वाल्ड पे भी आएंगे जो एसासिन था। John F Kennedy की बात करें, इनकी बायोग्राफी मैंने कवर की है, ठीक है, तो आप इनकी बायोग्राफी देख लीजिएगा। टोटल 50 मिनट का सेशन है। संक्षेप में मैं आपको बताता हूं कि कौन थे। John F Kennedy एक समृद्ध परिवार से आते थे। आपको पता ही है कि अमेरिका में दो पार्टियां, एक है रिपब्लिकन और एक है Democrats. John F Kennedy Democrat थे, ठीक है।
अब आर्मी ज्वाइन की इन्होंने, बहुत मेहनती थे। John F Kennedy के बारे में बोला जाता है कि बहुत ज्यादा मेहनती थे और जो काम करते थे उसको पूरा करते थे, अपना हंड्रेड परसेंट देते थे, रिजल्ट कमाल का रहता था। तो जब इन्होंने आर्मी ज्वाइन की, बल्कि आर्मी ये ज्वाइन नहीं कर सकते थे, ठीक है ना, इनकी पीठ में प्रॉब्लम थी, लेकिन इतनी मेहनत की कि इस प्रॉब्लम को भी ओवरकम कर लिया। आर्मी ज्वाइन की, वर्ल्ड वॉर टू में लड़े। उसके बाद दोस्तों आर्मी से फिर बाहर आए, तब ये पॉलिटिशियन हो गए। इन्होंने सेनेट में ये चुन के आए, सेनेट में बार बार चुनाव हुआ इनका, सेनेट में भी इनका काफी अच्छा रोल था, काफी सवाल पूछे इन्होंने, काफी रिफॉर्म्स में इनका हाथ था। और फिर हम देखते हैं कि नाइनटीन सिक्सटीज में जब इनको नॉमिनेशन मिला तब ये थर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट, पैंतीसवें राष्ट्रपति बने अमेरिका के, ठीक है। और अमेरिका का राष्ट्रपति आपको पता ही है सबसे ताकतवर होता है। लेकिन इनके कार्यकाल में बहुत सारी ऐसी भी चीजें हुई जो बिल्कुल सही नहीं थी। क्यूबा मिसाइल क्राइसिस, क्यूबा का मैंने पूरा लेक्चर कवर किया है, ठीक है, आप जरूर देखिएगा क्यूबा मिसाइल क्राइसिस पे। क्यूबा मिसाइल क्राइसिस जब पूरी दुनिया जो है वो लगभग लगभग न्यूक्लियर वॉर के कगार पे आ गई थी, हो ही रहा था बस। ये अक्टूबर की घटना है दोस्तों, अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, सोलह से अट्ठाईस अक्टूबर तक एक एक दिन मैंने कवर किया है दोस्तों, एक घंटे का सेशन है Cuban missile crisis, Cuban missile crisis पे आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो बड़ा खतरनाक कंडीशन बन गई। फिर नाइनटीन सिक्सटी में आपको पता ही है बर्लिन वॉल भी खड़ी हो गई, है ना। उसके बाद कम्युनिज्म से पहले तो John F Kennedy हम देखते हैं कि लिबरल थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा वो एकदम मतलब कम्युनिज्म से तो बिल्कुल चिढ़ने लगे वो, है ना। और जहां पे भी कम्युनिज्म देखते थे हटाओ खत्म करो। देखिए cold war is all about communism versus capitalism, आपको पता ही है, ठीक है। तो कोल्ड वॉर अपने पीक पे था इस समय। अब हम ये देखते हैं कि John F Kennedy ने जहां पे भी कम्युनिज्म था भेजो अपनी सेना। उस समय वियतनाम वॉर भी चल रहा था, ये भी आपको पता है। इसी दौरान ऐसा बोला जाता है, बोला क्या ऐसा जाता है, तो बिल्कुल सच है कि उस समय जो क्यूबा के लीडर थे फिदल कास्त्रो, जिनकी बायोग्राफी रिव्यू की है, चे गुआरा की भी बायोग्राफी रिव्यू की है, लाखों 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 लोग उसे देख चुके हैं, आप जरूर देखिएगा, उनको भी मारने की कोशिश की गई। सीआईए क्यूबन्स एग्जाइल्स को ट्रेन करती थी और क्यूबा में ही भेजती थी। तो ये बाकायदा पूरा इधर हम, हम देखते हैं कि इधर फिदल कास्त्रो को मारने का पूरा प्लॉट चला कि इनको कैसे खत्म किया जाए, और उसमें भी John F Kennedy का हाथ बताया जाता है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी। रशिया से बहुत ज्यादा, यूएस सोवियत से बहुत ज्यादा रिलेशन खराब थे। लेकिन अच्छी बात यह थी दोस्तों कि उन्होंने बहुत कुछ किया भी, अमेरिका के लिए बहुत कुछ किया दोस्तों। अमेरिका की इकोनॉमी को उन्होंने एक्सपैंड किया, इनके जो रिफॉर्मेशन थे बहुत ही बढ़िया थे, रोजगार लेके आए, इंटरेस्ट रेट्स, एक टाइट फिस्कल मॉनेटरी पॉलिसी थी इनकी, जिसकी वजह से अमेरिका को काफी लाभ भी हुआ, ठीक है। और सबसे बड़ा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है, ब्लैक्स को राइट्स चाहिए। मार्टिन लूथर किंग इसी दौरान नाइनटीन सिक्सटीज में ही तो बहुत एक्टिव थे। सारे ब्लैक्स अमेरिका की सड़कों पे उतर आए थे कि हमको अपने राइट्स चाहिए, तो John F Kennedy उसको सपोर्ट करते थे, मार्टिन लूथर किंग को वो सपोर्ट करते थे, ठीक है। तो ये सब कुछ हुआ। केनेडी ऑल ओवर एक अच्छे राष्ट्रपति थे, ठीक है।
अब हम ये देखते हैं कि John F Kennedy राष्ट्रपति तो बन गए, लेकिन इन, इनकी जान को खतरा बहुत ज्यादा था, ठीक है। कम्युनिस्ट से तो खतरा था ही कि इनको उड़ा देंगे किसी ना किसी ना किसी दिन, क्योंकि देखिए क्यूबा में जो सिचुएशन खराब हुई थी 1960 के बाद, क्यूबन रेवोल्यूशन पे भी मेरा पूरा लेक्चर आप देखिएगा, तो क्यूबा में 1960 में जो हालत खराब हुई थी उस हालत को बदतर करने में John F Kennedy का भी बहुत हाथ था। मैंने बताया ना कि क्यूबन से सीआईए जो है वो क्यूबन एग्जाइल्स को ट्रेनिंग कर देती थी और उसके बाद क्यूबा में भेजती थी कि जाओ अनस्टेबिलिटी फैलाओ, फिदल कास्त्रो को मारो। तो यहां पे खतरा तो था कि क्यूबा से भी इनको मारा जा सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना। और ये वार्निंग्स भी दी गई थी, लेकिन इन्होंने सारी वार्निंग्स को नकार दिया। समझ रहे हैं। अब दोस्तों 1963 नवंबर आता है और नवंबर में क्योंकि इलेक्शन होना था, ठीक है, 1964 में इलेक्शन होना था, तो 1963 में ये गए टेक्सास। टेक्सास में ये बाकायदा रैली करने गए, अपनी पत्नी को भी ले गए और इनके साथ गवर्नर जॉन कॉली भी थे। समझ रहे हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि ये जब टेक्सास की गली में थे, मतलब सड़क पे जा रहे थे, लिमोजीन थी, ओपन लिमोजीन थी, सबसे बड़ी गलती ओपन लिमोजीन थी। अक्सर राष्ट्रपति, प्राइम मिनिस्टर, आपको याद होगा जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे तब वो भी पैदल उन्होंने रैली की थी और कार से बाहर निकल के उन्होंने हाथ हिलाया था, ठीक है। बहुत सिक्योरिटी होती है, लेकिन आपको पता नहीं कि कब सिक्योरिटी में चूक हो जाए, ठीक है ना। तो ये सब का भी ध्यान हमको रखना पड़ता है। तो यहां पे जो इनकी कार थी वो बिल्कुल ओपन थी और यही ओपन कार की वजह से इनको गोली मार दी गई। अब किसने मारा, किसने गोली मारी? इस इंसान ने। इसका नाम है ली हार्वी ऑसवाल्ड। हालांकि इसने डिनाई किया कि मैंने गोली नहीं चलाई, मैंने John F Kennedy का कत्ल नहीं किया। तो थोड़ा ली हार्वी ऑसवाल्ड के बारे में जान लेते हैं। ली हार्वी ऑसवाल्ड की बात करें दोस्तों तो ये अमेरिका में ही जन्मा था उन्नीस सौ उनतालीस, लेकिन फिर इसने अमेरिकन सिटीजनशिप को त्याग दिया, सोवियत चला गया, सोवियत चला गया। और इसका, इसकी हिस्ट्री ऑफ वायलेंस है, इसका जो रिकॉर्ड है बहुत अच्छा नहीं है। हालांकि दोस्तों ये एक अजीब बात है कि अभी तक ये नहीं पता लगाया जा सका कि John F Kennedy को मारा क्यों गया था। ली हार्वी ऑसवाल्ड ने अगर गोली चलाई तो चलाई क्यों? अभी हम मिस्ट्री थ्योरीज की भी बात करेंगे। आज भी कॉन्स्पिरेसी, बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जो हैं वो John F Kennedy के बारे में बताई जाती है कि इनको इसलिए मार दिया। अभी हम उसकी भी बात करेंगे। आमतौर पे क्या होता है, अब्राहम लिंकन को क्यों मारा? क्योंकि अब्राहम लिंकन ने सिविल वॉर स्टार्ट कर दिया था, ठीक है, स्लेवरी अबॉलिश कर दी, तो वहां पे लोगों का मूड खराब हो गया, ठीक है, जॉन वाइक्स बूथ का मूड खराब हो गया, उसने मार दिया। इंदिरा गांधी को क्यों मारा? इंदिरा गांधी को इसलिए मारा, ऑपरेशन ब्लू स्टार, सिखों का, सिखों का बहुत ज्यादा गुस्सा था उनके ऊपर। राजीव गांधी को क्यों मारा? इधर तमिल्स, इधर वेल्लुपिल्लई प्रभाकरन जो था, ठीक है, उसका गुस्सा था। लेकिन John F Kennedy को क्यों मारा पता नहीं, पता ही नहीं लगा। ली हार्वी ऑसवाल्ड ने बोला मैंने मारा ही नहीं, लेकिन जब बाद में पूरी जब कमीशन बैठी और जांच चली तो ये पता चला कि ली हार्वी ऑसवाल्ड नहीं मारा। लेकिन अभी हम इसकी बात करेंगे, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है।
अब ली हार्वी ऑस्वाल्ड की बात करें तो इसका हिस्ट्री ऑफ वायलेंस, इसने अपने भाई को भी मारने की कोशिश की थी, एक और अमेरिकन ऑफिसर को मारने की कोशिश की थी, सोवियत में भी था दोस्तों 1962, वहां पे इसने ट्रेनिंग ली। फिर ये अमेरिका आया, अमेरिका आया ये 1963 में और इसने .38 रिवॉल्वर और एक राइफल खरीदी। अब ऐसा बोला जाता है ये था लेफ्टिस्ट, ये था कम्युनिस्ट, ठीक है। और कम्युनिस्ट आपको पता ही है कि leftist versus rightist, extreme left versus extreme right, ये जो जंग है ये बहुत टाइम से चलती आ रही है, ये आपको पता ही है। लेफ्टिस्ट वर्सेस राइटिस्ट वो लोग तो दोस्त हैं, लेकिन एक्सट्रीम, किसी भी चीज का एक्सट्रीम जो है, एक्सट्रीम पार्ट बहुत ही खराब होता है, हमको एक्सट्रीम नहीं जाना है, समझ रहे हैं। तो ये ली हार्वी ऑस्वाल्ड था। अब दोस्तों ये मिनट्स पहले की तस्वीर है, ठीक है, कुछ मिनट पहले ये पूरा आप देख सकते हैं ना, ये इनकी लिमोजीन ओपन, बिल्कुल ओपन रूफ है, है ना। ये इनकी बीवी बैठी है, इनकी वाइफ, इनकी वाइफ का नाम था जैकलीन केनेडी, ये बैठी हुई है इनकी वाइफ, और उसके बगल में हम देखते हैं कि गवर्नर बैठे हुए हैं, समझ रहे हैं। तो अगर हम बात करते हैं गवर्नर जो थे कॉनली, ठीक है, उस समय टेक्सास के गवर्नर थे। अब बगल में थी बिल्डिंग, ये रोड जो है इसके बगल में थी एक बिल्डिंग, बुक रिपोजिटरी थी, ठीक है, 6 स्टोरी बिल्डिंग थी, 6 उसमें फ्लोर्स थे। वहां पे ही छठे फ्लोर में उसने ली हार्वी ऑस्वाल्ड ने बंदूक छुपाई थी, समझ रहे हैं, वहां पे बंदूक छुपाई थी। अब अक्सर ऐसा होता है सिक्योरिटी अमेरिका, क्योंकि इतना अमेरिका का राष्ट्रपति इतना ताकतवर होता है तो सिक्योरिटी बड़ी टाइट होती है। लेकिन यहां पे क्या था, जहां से जा रहे थे, ये जो रैली कर रहे थे ना जिस रोड से, 20,000 से ज्यादा विंडोज थी। खतरा कहां से होगा? खतरा वहीं से होगा जहां पे खिड़कियां होंगी। खिड़की से, खिड़की के पीछे बंदूक है, बंदूक से निशाना लगाया जाएगा। लेकिन 20,000 से ज्यादा विंडोज थी, हर विंडो को सस्पेक्ट, मतलब उसकी खोजबीन करना बहुत मुश्किल था, ठीक है। तो ये सिक्योरिटी से बहुत बड़ी चूक हुई, हर एक बिल्डिंग को खोजना चाहिए था, लेकिन ये सिक्योरिटी ने नहीं किया। तो यहां पे सिक्योरिटी के ऊपर भी आरोप लगते हैं कि उन्होंने ऐसा किया, ठीक है। बाकायदा दोस्तों 12:30 का वक्त हुआ था और जो इनकी गाड़ी थी वो टेक्सास स्कूल बुक रिपोजिटरी, जो मैंने बताया ना, ये इनकी कार जा रही है और ये है बिल्डिंग, ठीक है, छठे फ्लोर की, सिक्स्थ फ्लोर की, 6 फ्लोर है इसमें, और यहां पे बैठा हुआ है ली हार्वी ऑस्वाल्ड और ये इनकी गाड़ी जो है जा रही है। अब ली हार्वी ऑस्वाल्ड ने जब गोली चलाई तो पीछे से गोली लगी, समझ रहे हैं, सामने से गोली नहीं, पीछे से गोली चलाई, 3 गोलियां चलाई थी, ठीक है। जब पहली गोली चलाई तो वो हो गई मिस। एकदम से जब शॉट सुनाई दिए लोगों को समझ ही नहीं है कि क्या हो गया। पीछे से गोली चलाई और 3 गोली, पहली गोली हो गई मिस, दूसरी गोली जो है दोस्तों वो सीधा गवर्नर को लगी, गवर्नर को लगी, और तीसरी गोली जो है वो इनके सीधा सर पे लगी और यही गोली ने John F Kennedy का काम तमाम कर दिया। समझ रहे हैं, किसी को कुछ नहीं समझ में आया कि हुआ क्या है। इनकी वाइफ तो एकदम हक्की बक्की रह गई कि ये हो क्या गया, सीधा गिर गई है।
कार में, और उसके बाद जब एक मिनट बीता तब सबको रियलाइज हुआ John F Kennedy का देहांत हो गया, John F Kennedy को मार दिया गया है, एसासिनेट कर दिया गया है। तुरंत सिक्योरिटी ने देखा कि गोली ट्रेजेक्टरी कहां से है, ठीक है, और उसके बाद लोकेट किया गया, ली हार्वी ऑसवाल्ड को पकड़ लिया गया। और इससे पहले मतलब जैसे ही John F Kennedy को मारा, जेडी टिबिट को भी मार दिया, जो कि एक पुलिस ऑफिसर थे, उसको भी मार दिया। तुरंत एक और गोली चलाई जिसमें जेडी टिबिट की भी जान चली गई। तो हम ये देखते हैं कि इसको ओवर पावर किया गया ली हार्वी ऑसवाल्ड को, और ली हार्वी ऑसवाल्ड को फिर जेल में ले जाया गया। अब ली हार्वी ऑसवाल्ड को जेल में तो ले जा रहे थे, तभी एक और इंसान जैक रूबी, जिसका अपना क्लब था, उसने मार दिया ली ली हार्वी ऑसवाल्ड को। मतलब जिस इंसान ने John F Kennedy को मारा, कुछ ही वक्त बाद 48 घंटे के अंदर अंदर जैक रूबी ने उस इंसान को, ली हार्वी ऑसवाल्ड को मार दिया। तो यहां पे डबल मर्डर हो गया। और उसके बाद कुछ वक्त बाद जैक रूबी भी मर गया। अब ऐसा बोला जाता है कि जैक रूबी ने सुसाइड कर लिया। जैक रूबी से जब पूछा गया कि तुमने ली हार्वी ऑसवाल्ड को क्यों मारा, तो जैक रूबी ने बोला क्योंकि उसने मेरे राष्ट्रपति को मार दिया, इसलिए मैंने मार दिया। लेकिन दोस्तों, हम जिस, हम, जिन लोगों से पूछताछ कर सकते थे वो तो चले गए। ली हार्वी ऑसवाल्ड खत्म हो गया दो दिन के अंदर, और उसके बाद जैक रूबी भी खत्म हो गया, तो कोई बचा ही नहीं इस केस में। दूसरी चीज, जो पोस्टमार्टम था वो टेक्सास में नहीं हुआ था। पोस्टमार्टम जो था John F Kennedy का, वो वॉशिंगटन में हुआ था, समझ रहे हैं। तीसरी चीज दोस्तों, अब जब ये बहुत ज्यादा कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आने लगी कि यार किसका, ऐसा तो नहीं है कि ये प्री प्लान्ड मर्डर था या क्यूबा में किसी ने मार दिया हो, किसी ने इनकी सुपारी ले ली हो, ऐसा तो नहीं था। तो बाकायदा एक कमीशन बैठाई गई दोस्तों, ठीक है। कमीशन जो है, कमीशन बैठाई गई और उस कमीशन का नाम था दोस्तों वॉरेन कमीशन। वॉरेन जो थे वो कोर्ट के जज थे और इन्होंने सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज को नकार दिया। इन्होंने बोला ये सब कुछ नहीं है। इन्होंने बोला कि सबसे पहली बात तो जो रिवॉल्वर थी, ठीक है, जो पॉइंट थ्री एट रिवॉल्वर थी, वो जिससे गोली चलाई गई थी वो ली हार्वी ऑसवाल्ड की थी। दूसरी चीज ये बताई, जो गोली मिली है, जो तीन गोली चलाई गई है, वो गोली भी उसी रिवॉल्वर की है। तो ये जो भी है, जितनी भी हम कयास लगाए जा रहे हैं कि किसी और इंसान ने मारा, ऐसा नहीं है। एक्चुअली था क्या कि उस समय कयास ये लगाए जा रहे थे, मैजिक बुलेट थ्योरी दी जा रही थी। मैजिक बुलेट मतलब जो ट्रेजेक्टरी थी वो मैच नहीं कर रही थी। ऐसा बोला जा रहा था कि इनके सर पे गोली लगी और उसके बाद ये गोली फिर सर से पार होते हुए गवर्नर को भी लगी, गवर्नर को किसी तरीके से बचाया गया, ठीक है। लेकिन जो ट्रेजेक्टरी है वो सीधी होनी चाहिए, ट्रेजेक्टरी सीधी नहीं थी, टेढ़ी थी, तो ऐसा कैसे हो सकता है? It is impossible. तो कयास ये लगाए जा रहे थे कि पीछे से गोली चलाई गई है लेकिन ट्रेजेक्टरी मैच नहीं कर रही है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि हो सकता है एक और इंसान हो, दो यहाँ पे शूटर्स हों, दो लोगों ने मारा हो, ठीक है। लेकिन जब पूरा कंक्लूड किया इस कमीशन ने तो ऐसा कुछ भी नहीं पाया। पाएँगे कैसे? 1964 में कमीशन ने रिपोर्ट दी, तब तक तो जो सस्पेक्ट थे जैक रूबी का भी देहांत हो गया और ली हार्वी ऑसवाल्ड का भी देहांत हो गया। तो इस केस को जो सुलझा सकता था उनका तो देहांत ही हो गया, वो तो मर ही गए। तो फिर क्या मतलब इसका कोई, लेकिन अभी भी दोस्तों ऐसी बहुत सारी थ्योरी जो है वो आती रही कि ऐसा तो नहीं कि इनका पॉलिटिकल Assassination किया हो। एक दोस्तों इसमें और चीज बोली जा रही थी कि उस समय के जो वाइस प्रेसिडेंट थे लिंडन बी जॉनसन, वो भी बड़े उतावले थे। उन्होंने बोला कि तुरंत मुझे ओथ दिलाओ प्रेसिडेंट की, ठीक है भाई। यहाँ पे एक अगर प्रेसिडेंट का देहांत हो गया है, उसका उसका ऑफिस वेकेंट हो गया, तो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बनेगा। तो लिंडन बी जॉनसन एकदम बोले कि नहीं, मुझे जल्दी से शपथ दिलाओ, ये सब छोड़ो, पहले शपथ दिलाओ, पहले मैं राष्ट्रपति बनूँगा, उसके बाद पोस्टमार्टम करो। तो ये भी बोला जा रहा था कि ऐसा तो नहीं कि पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है इसमें, या ऐसा तो नहीं कि क्यूबा में किसी ने सुपारी दे दी हो क्यूबा से, क्योंकि क्यूबा में उस समय बहुत अनस्टेबिलिटी थी और John F Kennedy उसमें शामिल थे, तो ऐसा तो नहीं कि कहीं क्यूबा से लोगों, मतलब क्यूबा में से लोग आए हो और ये उन्होंने पूरी साजिश रची हो। लेकिन दोस्तों ये सब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, है ना। जब कमीशन बैठी और जब इस पे पूरी जाँच हुई तो इस पे कुछ मिला नहीं, ठीक है। अब र्यूमर्स तो देखिए मसाला मिर्च तो लगाने वाले बहुत होते हैं, ठीक है, तो ये चीज है। लेकिन वही है कि अगर अभी कोई ऐसा फैक्ट सामने आता है तो हम जरूर देखेंगे, है ना। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। John F Kennedy को इस तरीके से असैसिनेट किया गया था। Political Leaders को असैसिनेट किया जाता है जो सबसे ताकतवर होते हैं, है ना। मुझे इब्राहिम लिंकन की बात याद आ रही है। इब्राहिम लिंकन ने बोला था कि मैं सिविल वॉर तो करवा रहा हूँ, स्लेव को आजादी दे रहा हूँ, लेकिन शायद मैं ये सब देखने के लिए स्लेव्स की जो जीत है इनको सेलिब्रेट करने के लिए जिंदा नहीं बचूँगा। तो कहीं ना कहीं इन Political Leaders को पता तो चल ही जाता है कि मेरे साथ कुछ बुरा हो रहा है। अगर आप किसी इंसान के साथ कुछ भी ऐसा करते हैं तो वो फिर आपके ऊपर भी आता है। लॉ ऑफ कर्मा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।